नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel health tips in hindi में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चेहरे से अनचाहे बालों को हटाने के कुछ आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खे, जिन्हें आप घर पर इस्तेमाल भी कर सकते हैं और जिनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। दोस्तों, महिला हो या पुरुष, अपने सौंदर्य और चेहरे के लिए सबसे ज़्यादा फिक्रमंद होते हैं। खूबसूरती बढ़ाने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। स्किन प्रॉब्लम हर महिला की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। ऐसी ही एक स्किन प्रॉब्लम होती है चेहरे पर अनचाहे बाल। कुछ महिलाओं के चेहरे पर बड़े ही हल्के रंग के रोए होते हैं, मगर कुछ महिलाओं के होठों के ऊपर या फिर गालों पर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में रोए होने की वजह से उनका चेहरा खराब दिखता है। चेहरे पर अनचाहे बालों का होना डिप्रेशन, पीसीओएस या हाई टेस्टोस्टेरोन का नतीजा माना जाता है। अगर आप अपने अनचाहे बालों को हटाने के लिए थ्रेडिंग और वैक्सिंग का सहारा लेती हैं तो अब आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा। आपकी समस्या को दूर करने के कुछ नेचुरल उपाय हैं जिसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ घरेलू सामग्रियों की मदद से आप गालों के या चेहरे के अनचाहे बालों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं और इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। नंबर एक, ऑरेंज पील और हनी। संतरे के छिलके में विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा होता है, जो फ्री रेडिकल से लड़ता है, त्वचा की उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करता है। दूसरी ओर शहद एक प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट के रूप में काम करती है और एंटीऑक्सीडेंट से भरी होती है। इस पैक को बनाने के लिए एक छोटे कटोरे में दो चम्मच संतरे के छिलके का पाउडर और एक चम्मच शहद मिलाएं। अपने गाल और ऊपरी होंठ पर इस पेस्ट को अच्छी तरह से लगाएं। इसे कुछ समय के लिए सूखने दें। ये पेस्ट हनी की वजह से पूरी तरह से नहीं सूखेगा, इसलिए जब पेस्ट आंशिक रूप से सूख जाए तो धीरे-धीरे इसे गोलाई में मसाज करते हुए छुड़ा लें। अपने चेहरे को पानी से धो लें और पोंछ लें। इस नुस्खे को एक महीने तक रोजाना करने से आपको इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। नंबर दो, हल्दी और पपीता पेस्ट। इसकी हीलिंग और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण हल्दी को आश्चर्य की जड़ी बूटियों में से एक माना जाता है। ये चेहरे के बालों से छुटकारा तो दिलवाती ही है, साथ में चेहरे को गोरा भी करती है। वहीं पपीता त्वचा को हाइड्रेट करता है, दाग को दूर करता है और बालों को हल्का करता है। इस पैक के लिए आप कच्चे पपीते के छोटे टुकड़ों को लेकर पीस लें और उसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिक्स करें। इसे अपने गाल या पूरे चेहरे पर लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए मालिश करें। इस चीज को लगभग दो महीने तक सप्ताह में एक बार लगाएं। आपके गालों के बाल बिल्कुल मिट जाएंगे। नंबर तीन, मेथी और मूंग दाल पेस्ट। मेथी में एंटी एजिंग गुण होते हैं जो कि चेहरे से फेशियल हेयर साफ करने में असरदार होती है। इस पेस्ट को बनाने के लिए मेथी और मूंग दाल की एक सीमित मात्रा लें और उसका पाउडर बनाएं।
फिर उसमें पानी मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट बनाएं। इसे चेहरे पर 20 मिनट तक लगाकर छोड़ दें। फिर एक मुलायम कपड़ा लेकर मुंह को पोंछ लें। अपने चेहरे को कम से कम छः घंटे तक ना धोएं। इस विधि को हफ्ते भर के लिए रोज करें। नंबर चार, चीनी और अंडे का फेस मास्क। एग वाइट में स्किन को सफ़ेद करने और हेयर रिमूवल के गुण होते हैं, इसलिए इसको फेस मास्क के तौर पर यूज किया जा सकता है। शुगर को आप स्क्रब की तरह यूज कर सकते हैं। इस फेस मास्क को बनाने के लिए एक अंडे का सफ़ेद हिस्सा और दो टीस्पून शुगर लें। इन दोनों चीज़ों को मिलाकर पेस्ट बनाएं और इस पेस्ट को चेहरे पर लगाकर सुखाएं। जब यह सूख जाए तब अपने चेहरे को पानी से धोएं। चेहरे को धीरे-धीरे मसाज भी करें। इस नुस्खे को हफ्ते में तीन बार जरूर करें। नंबर पाँच, आलू का जूस और दाल का पेस्ट। आलू का जूस स्किन को सफ़ेद करने में बड़ा काम आता है और दाल एक प्राकृतिक स्क्रबर है। इस पेस्ट को बनाने के लिए आप एक छोटे कटोरे में पीली दाल को रात भर पानी में भिगो कर रखें। फिर अगली सुबह इसका पेस्ट बना लें। उसके बाद इसमें एक चम्मच आलू का जूस, एक टीस्पून शहद और चार टीस्पून नींबू का रस मिलाएं। इसे अपने चेहरे पर लगाकर सूखने दें। सूखने के बाद इसे हल्के हल्के हाथों से रगड़कर छुड़ा लें और चेहरे को धो लें। ये मिश्रण दो दिनों के लिए स्टोर करके फ्रिज में रखा जा सकता है। नंबर छः, ओटमील स्क्रब। ओटमील एक बढ़िया स्क्रब है जो कि चेहरे को मुलायम बनाता है और अनचाहे बालों से छुटकारा दिलवाता है। इस स्क्रब को बनाने के लिए एक कटोरी में दो टीस्पून ओटमील, दो टीस्पून शक्कर और एक टीस्पून नींबू का रस मिलाएं। इसको चेहरे पर लगाएं और सूख जाने के बाद जिस ओर बाल उगे हैं उसके उल्टी तरफ से रगड़ें। इस विधि को हफ्ते में तीन बार करें और इसका रिजल्ट देखें। नंबर सात, चीनी और नींबू का स्क्रब। नींबू के रस और चीनी को चेहरे पर लगाने से नेचुरल ब्लीच होता है। नींबू का रस आपके फेशियल बालों का रंग हल्का करता है। इसे बनाने के लिए आपको दो चम्मच चीनी, दस टेबल स्पून पानी और दो टेबल स्पून नींबू के रस की ज़रूरत होगी। ये तीनों सामग्री आपकी स्किन के लिए बेहतर घरेलू स्क्रब है। इन तीनों सामग्रियों को आपस में एक बाउल में मिलाएं और इसे चेहरे पर लगाएं। पंद्रह से बीस मिनट के बाद फेस को हल्के हाथों से रगड़ते हुए इसे हटा दें। हफ्ते में दो से तीन बार यह प्रक्रिया करें। इससे आपके फेशियल हेयर धीरे-धीरे कम होने लगेंगे। नंबर आठ, आटे के चोकर का स्क्रब। आटे के चोकर से न केवल अनचाहे बाल हटते हैं बल्कि झुर्रियों को भी दूर करने में मदद मिलती है। इसे बनाने के लिए आपको तीन टीस्पून चोकर, एक टीस्पून रोज वाटर और एक टीस्पून दूध मिलाकर पेस्ट बनाना है। फिर इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं और दो मिनट तक सूखने दें। जब तक कि पेस्ट सूख ना जाए तब तक इसे मसाज करती रहें। बाद में इसे हल्के गर्म पानी से धो लें और चेहरे को सुखा लें।
इस नुस्खे को हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से gharelu upchar जिनकी मदद से आप अपने चेहरे के बालों को हटा सकते हैं। आपको आज की जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सके, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।